हाँ बच्चों एक क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन पढ़ लो। हमें यहाँ पे मैं क्वेश्चन समराइज कर रहा हूँ। यहाँ पे लिक्विड दिया है जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स root3 है, यहाँ पे दो प्रिज्म है और यहाँ पे फाइनली एयर है, ठीक है। तो लिक्विड का और ये पहले प्रिज्म का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स सेम है, तो यहाँ पर कोई डेविएशन नहीं होगा। ओके, यहाँ पर कोई डेविएशन नहीं होगा। और आगे क्या बोला है, तो ये अगर मैं दोनों प्रिज्म बनाऊं एक साथ यहाँ पे, तो पहले लाइट तुम्हारी यहाँ पे ऐसे गिरी, ठीक है, तो ये फर्स्ट सरफेस पे यहाँ पे कोई डेविएशन नहीं है, ये तुम्हारा एंगल ऑफ इंसिडेंस आई होगा, तो ये भी आई होगा। अब यहाँ पे हम नॉर्मल बनाएंगे, तो लाइट यहाँ से सपोज करो कि, अ, root3 से root2 में जा रही है, सो डेविएशन होगा अवे फ्रॉम नॉर्मल। और फिर यहाँ पर मैं एक और नॉर्म, अ, नॉर्मल बनाऊंगा, तो लाइट फिर वापस से बाहर निकलेगी ऐसे। तो बोला यह है कि since the light does not suffer deviation, light का डेविएशन जीरो है, तो ये फाइनल रे और ये इनिशियल रे दोनों एक दूसरे के पैरेलल होनी चाहिए, ठीक। तो पहले समराइज करते हैं। सपोज करो, अ, ये एंगल तुम्हारा आर वन, ये are to और ये आर थ्री और ये एंगल ई है, ठीक। तो यहां पे तुम्हारा डेविएशन कितना हुआ, R two minus R one हुआ क्या? ओके, are to तुम्हारा आर वन से ज्यादा होगा क्योंकि इधर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कम है, यहाँ पे ज्यादा है। तो यहाँ पे तुम्हारा deviation R two minus R one हुआ क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, और यहाँ पे तुम्हारा डेविएशन कितना हुआ, E minus R three anti clockwise. तो अगर ये क्लॉकवाइज डेविएशन और ये एंटी क्लॉकवाइज डेविएशन दोनों एक दूसरे के बराबर हैं, तो जितना लाइट क्लॉकवाइज घूमी उतना ही एंटी क्लॉकवाइज घूमी, तो तुम्हारा टोटल डेविएशन जीरो हो जाएगा, यानी कि ये फाइनल लाइट और इनिशियल लाइट दोनों पैरेलल हो जाएंगे। बस इतना सा हमें प्रूव करना है, ठीक। तो, अ, उसमें जाते हैं, हम कैसे करेंगे। So first of all E तुम्हारा क्या है, तो ई को मैं यहां पे लिख सकता हूं क्या, R two plus R three minus R one. अब R two plus R three क्या होगा, that is equal to angle of prism, यानी कि 90 डिग्री। तो ये तुम्हारा होगा 90 degree minus R one equal to E, ठीक है, मुझे ई मिल चुका है। फिर तो अब यहाँ पे हम लगाएंगे स्नेल्स लॉ, इधर और इधर हम लगाएंगे स्नेल्स लॉ। तो यहाँ पे रिफ्रैक्टिव इंडेक्स root2 है, यहाँ पे एयर है उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स 1 है। तो स्नेल्स लॉ लगाएं अगर हम, तो root two sine R three equal to sine E होगा।
Root two sine R three equal to sine E, ठीक। और तुम्हारा साइन ई क्या है, नाइन्टी माइनस आर वन है, तो रूट टू साइन और आर थ्री भी क्या है तुम्हारा, तो R two plus R three ninety है, तो आर थ्री क्या होगा, नाइन्टी माइनस आर टू, है ना। This is equal to sine ninety minus R one, तो root two cos R two equal to cos R one, ये इक्वेशन मुझे यूज होने वाली है, ठीक है। अब देखते हैं हम स्नेल्स लॉ यहाँ पे देखेंगे, स्नेल्स लॉ इधर क्या लगेगा। तो यहाँ पे तुम्हारा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स रूट थ्री और यहाँ पे रूट टू है, करेक्ट है ना, रूट थ्री और रूट टू। तो root three sine R one equal to root two sine R two, root three sine R one equal to root two sine R two, ठीक। अब ये इक्वेशन और ये इक्वेशन दोनों है मेरे पास, मैं इनको स्क्वायर करके ऐड कर दूंगा, है ना। तो मुझे टारगेट क्या है कि ये साइन आर टू, या मैं सीधे लिख दूं कि sine square R two plus cos square R two को मैं वन कर दूं, तो यहां से मुझे साइन स्क्वायर आर टू क्या मिलेगा, three by two sine square R one हो जाएगा, plus cos square R two मुझे ये इक्वेशन से मिलेगा, कितना मिलेगा, cos square R one by two, this is equal to one, ठीक है। अब इसको हम सिंप्लीफाई कर सकते हैं, तो कॉस स्क्वायर को मैं लिख सकता हूँ वन माइनस साइन स्क्वायर, तो three sine square R one, ये मैं टू को उठा के सामने फेंक देता हूँ, तो यहाँ पे इक्वल टू टू आ गया, ठीक। Three sine square R one और कॉस स्क्वायर को मैं क्या लिख सकता हूँ, one minus sine square R one, okay. तो two sine square R one is equal to one, three minus one, ये two sine square R one और ये वन को सामने ले जाओ तो टू माइनस वन वन बचेगा, तो यहां से मुझे मिलेगा sine R one one by root two, तो आर वन तुम्हारा फोर्टी फाइव डिग्री है। अब तो आर वन फोर्टी फाइव डिग्री और इन दोनों का सम इसके बराबर होता है, तो ये नाइन्टी है, तो आर वन फोर्टी फाइव ये नाइन्टी, तो ये कितना होगा फोर्टी फाइव डिग्री, है ना। I plus R one ninety, so I होगा तुम्हारा फोर्टी फाइव डिग्री, वो आंसर है ऑप्शन ए, ठीक है।